गुरुजी जय श्री राम।
जय सिया राम, जय सिया राम। बालाजी महाराज की कृपा आप सभी पर बनी रहे। जय सिया राम भक्तों।
गुरुजी भक्तों का प्रश्न है, गुरुजी पितृ दोष क्या होते हैं? जिस किसी को संतान नहीं होती उनकी जिंदगी में पितृ दोष का क्या रोल होता है?
जी देखिए, अभी आपने बड़ा सुंदर सवाल किया है और ये तो एक जानकारी है, और जानकारी इसलिए है कि आपने सुना होगा कि बहुत सारे लोग कहते हैं जब भी आप कहीं जाते हैं आपके यहाँ पे पितृ दोष है, पितृबाधा है। और जब पितृबाधा होती है पितरों को समझना पड़ता है। मैं एक छोटी सी कथा के माध्यम से आपको थोड़ा सा समझ में आ जाएगा कि क्या कहना चाहता हूँ। देखिए, हनुमान जी की माता अंजनी और बाली की पत्नी तारा दोनों बहनें हैं और दोनों सहेलियां भी हैं। और यहाँ पे देखिए, रावण एक ज्योतिषाचार्य था। रावण को ये पता लग गया था कि भाई अगर अंजनी के पुत्र पैदा हो गया तो ये कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचाएगा। तो रावण इसके माध्यम से बाली को ये कहा कि मैं ज्योतिष जानता हूँ, मैं ये कह सकता हूँ कि यही बालक तुम्हारे लिए मृत्यु का वरदान साबित होगा, तुम्हारे लिए मृत्यु लेके आएगा, यही बालक लेके आएगा। और उन्होंने बा, बाली को बहका दिया और बाली को उनकी बुद्धि को ग्रस्त कर करके बाली को दे दिया तीर, और ये छोड़ दो, मायावी तीर है, वो बालक गर्भ में ही नष्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से बाली ने बहकावे में आकर के बुद्धि बंदी होने के कारण से वो तीर अंजना जी के ऊपर छोड़ दिया। और जी के पेट में थे हनुमान जी बजरंगबली। और सोते सोते अज्ञानतावश अंजना जी को पता भी नहीं था, और अंजना जी ने एक वक्त से पेट में पीड़ा हुई तो उन्होंने उन, उन्होंने उस वक्त एक श्राप दे दिया कि जिसने भी ये कर्म किया है वो निसंतान रहे, जिसने भी ये कर्म किया है निसंतान रहे। वो तो बालाजी महाराज की कृपा थी, क्योंकि जन्म तो लेना था। बाधाएं आती हैं, भक्त भगवान जब पैदा होते तब भी बाधाएं आती हैं। कृष्ण जी भगवान पैदा हुए तो कितनी बाधाएं आई थी। यमुना जी भी देखिए आप, और जेल में से देखिए किस प्रकार से, मतलब ऐसे माहौल में भगवान पैदा होते हैं। तो अब देखिए, जब जब उनके तीर छोड़ा गया तो अंजनी ने जो श्राप दे दिया, अंजनी ने क्या श्राप सोच के दिया था? तीर छोड़ा था बाली ने और वो श्राप लगा किसको? तारा को। तारा की कोख क्या हो गई? बंद गई। अब तारा की कोख बंद गई। अब तारा को आ, कोई पुत्र ही ना होए, काफ़ी समय हो गया, इलाज करवाए, बहुत करवाए, संतान ही ना होए। अब संतान ना होए तो वो चले गए मतंग ऋषि के पास। तारा और अंजनी मतंग मतंग ऋषि जी के पास चले गए और मतंग ऋषि जी ने ध्यान में लगाया और कहा कि अंजना, आपने अज्ञानता इस इस तरीके से आपने श्राप दे दिया, जिसकी वजह से तारा की जो कोख है वो बंद श्रापित हो चुकी है।
अब तारा की कोख श्रापित हो चुकी है और यहाँ पर तारा की कोख से जो जीव, अब यहाँ पे एक देखिए, जो जीव आत्मा इस संसार में जितने भी हैं, अब देखिए प्रेत योनि में वो भी जीव आत्मा है, पर जीव आत्मा ही है, किसी भी योनि के अंदर वो घूम रही है, कोई प्रेत योनि में, कोई दानव में, कोई निशाचर में, कोई गंधर्व में, यक्ष में, ये सब में जीवात्माएं हैं। ये जीवात्माएं घूम रही हैं और यही जीवात्माएं पवित्र होकर के जब मान लीजिए किसी आत्मा को जन्म लेना है और वो श्रापित हो चुकी है तो वो वापस पितरलोक चली जाती है, जन्म नहीं लेती, वो पितरलोक चली जाती है। जब तक वो उसके श्राप नहीं हटते तब तक वो जन्म नहीं ले सकती। तो इसी प्रकार से बाधा हो गई और यही उपाय मतंग ऋषि जी ने बताया। और हनुमान जी को जब ये पता लगा, बचपन में ही मारुति उनका नाम था, जब मारुति जी को ये पता लगा कि इस प्रकार से है तो वो पितरलोक गए और पितरलोक से जा कर के उन्होंने निवारण किया पितरों का। और जो पितरलोक जाने का जो रास्ता बताया था स्वयं विष्णु जी ने बताया था, ब्राह्मण का वेश कर करके सबरी जी के माध्यम से स्वयं विष्णु जी ने बताया था कि पितरलोक से ही आपका प्रेत बाधा ये मुक्त हो सकती है। और पितरलोक जा कर के उन्होंने उस आत्मा को मुक्त किया, श्राप मुक्त किया और वो श्रापित से कर करके उस प्रार्थना, उस आत्मा से प्रार्थना की कि अब आप आए और आकर के मेरी तारा मौसी के यहाँ पर जन्म ले, जन्म मैं शुभ मुहूर्त में जन्म लूँगा। और वो अंगद के रूप में उन्होंने जन्म लिया। ये आप सोचिए, अब अब आप यहाँ से समझिए कि अज्ञानता से किया गया बुरा कर्म किसी को नुकसान पहुंचाते वक्त तो वो अपने आप ही आपके पितृदोष पैदा हो जाते हैं, अपने आप ही आप दोषित हो जाते हैं और उसके फल भी आप ही को मिलने वाले हैं, परिणाम भी आपको मिलने वाले हैं। लेकिन इसका हल कौन कर सकते हैं? केवल बालाजी महाराज। हनुमान जी के पास ये है, हनुमान जी के। और आपको अगर आपके साथ भी कोई इस प्रकार से बाधा है तो बालाजी महाराज के दरबार में जाकर के आप अपने पितरों को, पितरों को प्रार्थना कीजिए, अपने पितरों को स्थान दीजिए, पितरों को स्थान दीजिए। आपके पितर राम दरबार में शरण लें और इस प्रकार से ऐसे कार्यक्रम करें जिससे उनके जो उनके कर्म हैं वो शुद्ध हो जाएं और शुद्ध होने के बाद आपके कार्य करें। और अंजनी माँ से प्रार्थना करें कि जिस प्रकार से हनुमान जी ने तारा माता के लिए किया था, इसी प्रकार से हे अंजनी माता में संतान हो, इस प्रकार का आप वरदान दें। तो ऐसा कर करके आप वहाँ पर कर सकते हैं। भक्तजनों, यही चीज़ है, पितृ दोष छोटी मोटी नहीं है। देवता देने आते हैं, देवता देने आते हैं, पितर बीच में अड़ जाते हैं और पितर कहते हैं इनके वंशों में हम हैं, और इनके वंशों में हमें हमें कौन देगा? हमें यही देंगे। और वो पितर जब आपके बीच में अड़ जाते हैं तो वो समान जो है देवता आपको आपकी भक्ति का फल देना चाहते हैं, लेकिन आपको वो फल नहीं मिलता क्योंकि पितर आपके संतुष्ट नहीं हैं, पितर आपसे रुष्ट हैं। और जब पितर रुष्ट हैं तो इस संसार की कोई भी शक्ति आपको कुछ दे नहीं सकती। केवल आपको सबसे पहले आपको आना चाहिए अपने पितरों को सही स्थान दिवाना। और इसी प्रकार से जब आपके पितर सही स्थान हो जाते हैं, पितरों में ताकत आ जाती है, तब आप जीवन में आपका आनंदमय और सुखमय हो जाता है। जिस प्रकार से तारा की गोद भरी गई हनुमान जी के माध्यम से, इसी प्रकार से आप सभी की गोद हनुमान जी और बालाजी महाराज के माध्यम से भरी जाए सही कार्यक्रम के द्वारा। आपको ये वीडियो पसंद आएगी। इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब आपका मन है करे ना करे, पर जय श्री राम जरूर लिखें। जय श्री राम भक्तों, जय श्री राम। मुझे आनंद आता है आपके जय श्री राम से। जय श्री राम भक्तों, बालाजी महाराज की कृपा आप सभी पर बनी रहे। जय श्री राम।
कटे मिटे सब पीड़ा, संकट कटे मिटे सब पीड़ा।